बाबा सिद्दीकी की मौत के बाद एक बार फिर से Lawrence Bishnoi और salman khan का नाम देश भर में चर्चा का विषय बन गया है। Lawrence Bishnoi ने salman khan को कई बार धमकी दी है, साथ ही घर पर हमला और भी कई तरह की साजिश की थी। Lawrence Bishnoi की मांग है कि salman khan को जोधपुर के मंदिर में जाकर माफी मांगनी चाहिए। इस बयान पर बॉलीवुड अभिनेता salman khan के पिता Salim Khan ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। नमस्कार, आप देख रहे हैं The Nagari Media, मैं हूं अभिजीत शर्मा। बता दें कि इन दिनों salman khan की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है और वो कड़ी सिक्योरिटी के बीच रहते हैं। कहीं भी आने जाने के दौरान उनके साथ पुलिस और पर्सनल सिक्योरिटी तैनात रहती है। एक मीडिया इंटरव्यू में Salim Khan ने Lawrence Bishnoi की ओर से माफी मांगने वाले बयान पर जवाब देते हुए कहा कि salman khan ने अभी तक किसी भी जानवर को नहीं मारा है, यहाँ तक कि उन्होंने एक कॉकरोच को भी नहीं मारा है। हम हिंसा पर विश्वास नहीं रखते। Salim Khan ने कहा कि बीइंग ह्यूमन से न जाने कितने ही लोगों की मदद की गई है। कोविड से पहले हर दिन लंबी लाइन लगती थी, किसी को ऑपरेशन कराना होता था तो किसी को कोई और मदद चाहिए होती थी। हर रोज 400 से ज्यादा लोग मदद की आस लेकर आते थे। आपको बता दें कि बिश्नोई समाज ने भी salman khan के सामने शर्त रखी है कि salman khan को लेकर फिल्मी जगत की हस्तियों द्वारा माफी मांगने के बाद अखिल भारतीय बिश्नोई समाज के अध्यक्ष देवेंद्र बुढ़िया ने salman khan को लेकर कहा था कि अगर salman khan खुद लिखित में प्रस्ताव भेजते हैं और मंदिर में आकर पर्यावरण की रक्षा और वन्य जीव का शिकार नहीं करने की शपथ लेते हैं तो समाज के प्रबुद्ध जनों के साथ मिल बैठकर विचार करने के बाद उन्हें माफ किया जा सकता है। आप देख रहे हैं The Nagari Media, मैं हूं अभिजीत शर्मा।